नमस्कार दोस्तों, आपको याद होगा जनवरी के फर्स्ट वीक में जब कोवैक्सीन को यहां पर इमरजेंसी अप्रूवल दिया गया था तो काफी सारे क्रिटिसिज्म भी देखने को मिल रहे थे। कहा जा रहा था कि सरकार ने इसको हड़बड़ी में तो यहां पर अप्रूवल नहीं दे दिया है, इमरजेंसी अप्रूवल में यहां पर अभी पूरी तरह से जो टेस्टिंग है वो नहीं की गई है। लेकिन जिस तरह से डेटा और रिपोर्ट सामने आ रहे हैं, ऐसा लग रहा है कि जो कोवैक्सीन है भारत बायोटेक के द्वारा बनाया हुआ, ये काफी अच्छा उदाहरण साबित हो रहा है पूरे विश्व के अंदर। क्योंकि लेटेस्ट अगर आप खबर देखिए तो बताया जा रहा है कि भारत के अंदर जो डबल म्यूटेंट है बी वन सिक्स वन सेवन, इस पर्टिकुलर म्यूटेंट को भी काफी अच्छे से ये रोक देता है वैक्सीन। मतलब कि अगर जिसने ये वैक्सीन लगाई है उसके बॉडी के अंदर ये वाला जो म्यूटेंट है कोरोना वायरस का बी वन सिक्स वन सेवन, जिसको हम डबल म्यूटेंट कह रहे हैं, ये हमारे बॉडी के अंदर एंटर नहीं कर पाएगा। मतलब कि चांसेस बहुत कम हो जाते हैं। ये किसने बोला है? यूएस के अंदर जो टॉप मोस्ट डॉक्टर है, आप कह सकते हो व्हाइट हाउस के चीफ मेडिकल ऑफिसर हैं Anthony Fauci. ध्यान रखिएगा ये फॉसी नहीं करेंगे इसको प्रोनाउंस, फॉची, सी एच ई। तो इन्होंने यहां पर लेटेस्ट बोला है और इनके द्वारा जो भी बयान आता है उसको काफी ज्यादा इंपॉर्टेंस दी जाती है पूरे विश्व के अंदर। तो इसी को थोड़ा और डिटेल में जानने की कोशिश करेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं। मैं हूं अंकित अग्रवाल और अपडेट के लिए आप मुझे फॉलो कर सकते हैं इंस्टाग्राम, फेसबुक और ट्विटर पर। मेरे लेक्चर की हर पीडीएफ आपको फेसबुक पर तो मिलेगी ही, प्लस साथ में आप मेरा टेलीग्राम चैनल ज्वाइन कर सकते हैं बाय सर्चिंग अंकित अग्रवाल ऑफिशियल। और जैसा कि आपको पता है यूपीएससी के एग्जाम्स आ रहे हैं, अगर आप अपनी प्रिपरेशन कर रहे हो तो आप हमारे कोर्स को ज्वाइन कर सकते हैं, जहां पर हर एक चीज Static करंट जो भी आपको चाहिए एक जगह उपलब्ध करा दिया जाता है। चलिए देखते हैं एग्जैक्टली यहां पर हुआ क्या है, हम क्यों इसके बारे में डिस्कस कर रहे हैं। तो ये जो Dr Anthony Fauci हैं, पहले तो आप ये देख लीजिए, he is the White House chief medical adviser. इसके अलावा अमेरिका के टॉप पेंडेमिक एक्सपर्ट बताए जाते हैं ये। तो ये ट्यूसडे को रिपोर्टर्स के साथ बातचीत कर रहे थे, तब उन्होंने यहां पर यह बोला था कि ये जो 617 वेरिएंट है, बी वन सिक्स वन सेवन वेरिएंट, ये यहां पर न्यूट्रलाइज पाया गया है एज पर दी कोवैक्सीन। मतलब कि न्यूट्रलाइज का मतलब क्या होता है, पहले आप ये समझो कि अगर कोई वायरस हमारे बॉडी में एंटर कर रहा है और अगर हमारे बॉडी की क्षमता है, मतलब हमारे बॉडी के अंदर एंटीबॉडी है उस पर्टिकुलर वायरस को रोकने में, तो वो जो प्रोसेस होता है इसी को हम कहते हैं न्यूट्रलाइजेशन, न्यूट्रलाइज कर देना। तो यहां पर जो कोवैक्सीन है वो हमारे बॉडी के अंदर ऐसे एंटीबॉडी क्रिएट कर देता है जिसकी वजह से ये वाला जो वेरिएंट है वो आपका न्यूट्रलाइज हो जाता है। मतलब कि ये हमारे बॉडी के अंदर जो है कुछ भी प्रॉब्लम क्रिएट नहीं करेगा। और एग्जैक्ट जो इनका स्टेटमेंट है आप देख सकते हो, कल इन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंस किया था और उसके अंदर यहां पर इन्होंने बोला कि अभी भी हम विश्व के अंदर कई सारे जो वायरसेस हैं उसके ऊपर स्टडी करने की कोशिश कर रहे हैं, जो वैक्सीन्स हैं उसके ऊपर स्टडी किया जा रहा है कि क्या वो वेरिएंट पर काम कर पाएंगे कि नहीं कर पाएंगे। लेकिन यहां पर उन्होंने बताया कि जो कोवैक्सीन है भारत का वो यहां पर 617 वेरिएंट पर सफल साबित हुआ है। और इसी की वजह से उनका यह भी कहना था कि जिस प्रकार की परेशानी इस समय भारत में देखने को मिल रही है, आप सबको पता है कि कितना ज्यादा केसेस बढ़ते जा रहा है, तो यहां पर जो सबसे जो सबसे सही तरीका है यहां पर इन सारी चीजों को कंट्रोल में लाने का, वो यही है आपका कि कोवैक्सीन जो है या फिर कोविशील्ड, कोई भी यहां पर वैक्सीनेशन हमें लगाना काफी ज्यादा जरूरी हो जाता है, क्योंकि इसके अलावा यहां पर परमानेंट कोई सोल्यूशन नहीं है। कल के डेट में फिर से कुछ ना कुछ प्रॉब्लम हो सकती है, तो यहां पर वैक्सीन अगर हम लगवाते हैं उसके ऊपर ज्यादा फोकस किया जा रहा है। जहां तक कोवैक्सीन की बात है, इसके बारे में जल्दी से थोड़ा जान लीजिए। भारत बायोटेक हैदराबाद की कंपनी है, इनके द्वारा मैन्युफैक्चर किया जा रहा है विद the help of, याद रखिएगा इसको डेवलप किया गया था इस वैक्सीन को नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी और ICMR, Indian Council of Medical Research के साथ मिलकर, और इसको थर्ड ऑफ जनवरी को इमरजेंसी अप्रूवल दे दिया गया था, लेकिन उस समय ये क्लिनिकल ट्रायल फेज में चल रहा था। लेकिन आगे चलकर रिसेंटली जो डेटा सामने आया उसमें यह बताया गया है कि 78% ये इफेक्टिव है। मैं इसके बारे में और आपको एंड में बताऊंगा, लेकिन इसमें आप एक चीज जान लीजिए कि ये जो वैक्सीन है ये बनाया किससे से गया है, क्योंकि आपने देखा होगा अलग-अलग वैक्सीन को अलग-अलग प्रकार के तरीके से बनाया जा रहा है। लेकिन ये जो कोवैक्सीन है इसके अंदर बहुत ही एक सिंपल फॉर्मूला डाला गया, वो ये है कि कोरोना वायरस जो है उसी का डेड फॉर्म, उसी का बहुत ही कमजोर जो फॉर्म होता है उसको वैक्सीन के अंदर डाला गया है। और जब ये वैक्सीन हमारे बॉडी में जाती है तो हमारे बॉडी को टीच करती है। यहां पर बताया जाता है कि हमारे बॉडी को कहती है कि देखो कोरोना वायरस आ रहा है, लेकिन एक्चुअल में मैंने क्या बोला, ये डेड फॉर्म में होता है, ये हमारे शरीर को कोई नुकसान नहीं पहुंचाता है। तो यहां पर जब बॉडी में वैक्सीन जाती है तो अपने आप जो एंटीबॉडी है वो आपका क्रिएट होना स्टार्ट हो जाता है। मतलब कि हमारा जो इम्यून सेल है वो डेड वायरस को यहां पर रिकॉग्नाइज करेगा और उसके खिलाफ जो भी एंटीबॉडी है वो बनना स्टार्ट हो जाती है। तो इस तरह से ये पूरा वर्क करता है। लेकिन यहां पर एक और इंपॉर्टेंट चीज है कि ये जो डबल म्यूटेंट की इतनी चर्चा क्यों रही है, मतलब कि इतना ज्यादा कंसर्न क्यों है, मतलब कि स्पेसिफिकली यहां पर डबल म्यूटेंट को लेकर ही क्यों बोला गया कि कोवैक्सीन जो है वो B one six one seven पर काम कर सकती है, तो इसको भी थोड़ा सा जान लो। सबसे पहले तो याद रखिएगा मेडिकली इसका नाम बी वन सिक्स वन सेवन है, लेकिन इसके अंदर दो म्यूटेशंस कैरी करता है। मतलब सपोज ये वायरस है, ये कोरोना वायरस है, इसके अंदर दो आपको म्यूटेशंस देखने को मिलेंगे। आपने देखा होगा ना कि वायरस रेप्लिकेट होता रहता है, चेंज होता रहता है, तो यहां पर दो प्रकार के चेंजेस देखने को मिलते हैं। एक है आपका E four eight four Q जो कि ब्रिटिश और साउथ अफ्रीकन वेरिएंट जैसा है, आपने सुना होगा ना ब्रिटिश का वेरिएंट है, वो भी घातक था काफी। और इसके अलावा एल फोर फाइव टू are जो कि कैलिफोर्निया का वेरिएंट है, यूएस का कैलिफोर्निया। तो ये दोनों वाले जो अंश हैं इसके वो कोरोना वायरस पर पाए जा रहे हैं। तो ये जो पाया गया है इसी को हम बोल रहे हैं डबल म्यूटेंट, क्योंकि दो, दो आपके म्यूटेशंस इसके स्पाइक प्रोटीन पर पाए गए हैं, इसीलिए इसको डबल म्यूटेंट बोला गया। और क्यों ये इतना ज्यादा प्रॉब्लमेटिक है, क्योंकि ब्रिटिश और साउथ अफ्रीकन अपने आप में ही काफी ज्यादा तेजी से वायरस को फैला रहे थे। तो अगर ये सारी चीजें एक साथ कंबाइन होकर एक सिंगल वायरस में आ जाती हैं तो आप खुद सोचो कि वो और कितना ज्यादा जो है वायरस को स्प्रेड कर सकता है। और भारत में अगर आप देखोगे तो ये जो बी वन सिक्स वन सेवन है ये पहली बार बताया जाता है, डिटेक्ट किया गया था महाराष्ट्र के अंदर पिछले साल ही अक्टूबर के महीने में ही यहां पर डिटेक्ट कर लिया गया था। और इसी को लेकर यहां पर क्रिटिसिज्म भी ये आता है कि सरकार को इसके बारे में बताया गया लेकिन फिर भी सरकार ने इसको लेकर कोई ठोस कदम नहीं उठाया था। इसके अलावा यहां पर एक और चीज मैं आपको बता दूं, रिसेंटली आपने सुना होगा ट्रिपल म्यूटेंट के बारे में। तो बेसिकली क्या है कि ये जो डबल म्यूटेंट है इसमें मैंने आपको बताया ये दोनों आपके पाए जाते हैं mutation E four eight four Q और L four five two R. लेकिन अब यहां पर साइंटिस्ट का एक और यहां पर चिंता बढ़ गई है साइंटिस्ट के लिए, क्योंकि उनका कहना है कि इसके ऊपर दो म्यूटेशंस नहीं, इसके ऊपर तीसरा म्यूटेशन भी पाया गया है, वो है पी सिक्स एट वन फोर। और क्योंकि यहां पर तीसरा म्यूटेशन भी पाया गया इसीलिए इसको ट्रिपल म्यूटेंट भी कहा जा रहा है। और इसी की वजह से अब आप खुद सोचो, अब इसके ऊपर ट्रिपल म्यूटेंट आ जाएगा तो और कितना ज्यादा ये वायरस फैला सकता है। देखो अभी भी क्या है, ये प्रिडिक्शन है, जरूरी नहीं है कि ये फैलाएगा ही फैलाएगा, लेकिन अभी के समय जिस प्रकार से केसेस बढ़ रहे हैं, पिछले एक हफ्ते से तीन लाख से ज्यादा केसेस डेली आपको देखने को मिल रहा है, तो कहीं ना कहीं ये साइंटिस्ट के द्वारा स्पेकुलेट किया जा रहा है कि ये जो बी वन सिक्स वन सेवन वाला वेरिएंट है, चाहे आप इसको डबल कहिए या फिर आप ट्रिपल जो बोला जा रहा है, तो कहीं ना कहीं यही एक बहुत बड़ा कारण है जिसकी वजह से देश में इतने सारे केसेस आ रहे हैं। इसके अलावा डब्ल्यू एच ओ ने ही कल यहां पर बताया कि पूरे विश्व में अगर आप देखिए तो एटलीस्ट सत्रह ऐसे देश हैं, सेवनटीन कंट्रीज हैं जहां पर ये डबल म्यूटेंट वाला वायरस पाया गया है। तो एक यहां पर अच्छी खबर क्या है, सिंपल अच्छा खबर यह है कि जो कोवैक्सीन है वो अच्छे से वर्क कर रहा है इस डबल म्यूटेंट के ऊपर। लेकिन एक और क्वेश्चन आता है कि क्या ये दूसरे वेरिएंट पर भी काम कर रहा है? जरूरी थोड़ी है कि एक ही वेरिएंट हमारे बॉडी के पास आएगा, दूसरा वेरिएंट भी आ सकता है। तो यहां पर बिल्कुल बोला गया, अभी कुछ दिन पहले ही आप देखोगे तो जो साइंटिस्ट हैं आईसीएमआर और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ वायरोलॉजी में, उन्होंने यहां पर बताया था कि हमने यूके वाला वेरिएंट, ब्राजील वाला वेरिएंट, साउथ अफ्रीका वाला वेरिएंट, इन सबको यहां पर आइसोलेट किया था, मतलब उसको टेस्ट वगैरह करने के लिए आइसोलेट करना पड़ता है। तो उसमें पाया गया कि यूके और ब्राजील वाले वेरिएंट पर तो ये काम करता ही करता है। और अब यहां पर जो लेटेस्ट खबर आई है कि डबल म्यूटेंट भी, भी काम करता है, तो एक अच्छी खबर है हम कह सकते हैं। और इसके अलावा मैं आपको एक और चीज बता दूं कि कई लोगों का सवाल आ रहा है, आपको पता है आज ही जस्ट मैंने वीडियो बनाया था जहां पर आपको बताया हूं कि रजिस्ट्रेशन स्टार्ट हो गया है आपका। तो यहां पर वैक्सीन लगवाना इतना ज्यादा जरूरी है। आप देखो एक बार आप वैक्सीन लगवाते हो तो यहां पर एग्जाम्पल के तौर पर 93 लाख लोगों ने जिन्होंने अभी सिर्फ फर्स्ट डोज लिया है, उनमें अगर आप देखिए तो सिर्फ 4200 ऐसे लोग हैं जिनको कोरोना वायरस हुआ है। मतलब वैक्सीन से कितना इफेक्टिव ये काम करता है। और इसी प्रकार से जिन्होंने दो डोज लिया है उनकी संख्या 17 लाख के आसपास थी, उनमें सिर्फ 695 ऐसे लोग थे जिनको यहां पर कोरोना वायरस हुआ है। मतलब क्लियर तौर पर हम कह सकते हैं कि यहां पर जो वैक्सीन है वो इफेक्टिव साबित हो रहा है और यही एक उपाय है जिससे हम कोरोना वायरस से बच सकते हैं। तो यहाँ पर हमें वैक्सीन जल्द से जल्द लगवानी चाहिए। लेकिन अब यहाँ पर आप आपस में ये डिस्कस मत करने लग जाना, क्योंकि पिछले वाले वीडियोस में भी मैंने देखा कई लोग कह रहे हैं कि कोविशील्ड लगवाएं कि कोवैक्सीन लगवाएं। पहली बात तो आपको ये चॉइस नहीं दी जाएगी, आपसे ये नहीं कहा जाएगा आपको यूपीएससी का मेंस थोड़ी लिख रहे हो, ऑप्शनल थोड़ी ले रहे हो कि ये वाला पॉलिटिकल साइंस ले लें कि पब्लिक एडमिनिस्ट्रेशन ले लें। यहाँ पर आप जब भी रजिस्ट्रेशन करोगे सिंपली हॉस्पिटल जाने के बाद जब वैक्सीन दिया जाएगा तभी आपको पता चलेगा। अदरवाइज ये सब दिमाग से हटा दीजिए कि कोविशील्ड कोवैक्सीन। अब आप देखो यहाँ पर अभी रिसेंटली स्टडी भी किया गया है जिसमें कोविशील्ड और कोवैक्सीन दोनों को बोला गया है कि इंडियन जो स्ट्रेन है, मतलब कि जो डबल म्यूटेंट वाला है, वो इफेक्टिव साबित हो रहा है, वो कोविशील्ड भी प्रोटेक्ट कर रहा है। तो ये अब मत सोच लेना कि कोविशील्ड नहीं कर रहा है कोवैक्सीन ही लेंगे, ऐसा नहीं है। जरूरी क्या है? जरूरी सिंपल ये है कि आपको वैक्सीन लेना है, चाहे कोई भी हो, इट डजंट मैटर। तो आई होप कि ये वीडियो आपको हेल्प किया होगा काफी कुछ जानने के लिए। और यहाँ पर कोवैक्सीन के लिए तो डेफिनेटली एक बहुत ही अच्छी खबर है, इंटरनेशनल रिकॉग्निशन यहाँ पर भारत के वैक्सीन, क्योंकि कोवैक्सीन पर स्पेसिफिकली ध्यान इसलिए जा रहा है क्योंकि हमारे देश के अंदर ही इसको बनाया गया है। जो कोविशील्ड है सीरम इंस्टीट्यूट, वो तो मैन्युफैक्चर कर रहा है भारत में, लेकिन उसका जो फॉर्मूला वगैरह सब कुछ है वो तो आपका ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी और एस्ट्राजेनेका के द्वारा मिलकर बनाया गया था। जाने से पहले एक इंटरेस्टिंग आपके लिए क्वेश्चन लेकर आया हूं। अब देखिएगा, एक पर्टिकुलर इंफेक्शन है जो कि अक्सर एथलीट के फुट में देखने को मिलता है, ठीक है, तो इसको कहा जाता है एथलीट्स फुट। इसमें क्या होता है कि जो अपर लेयर ऑफ स्किन है उसके ऊपर इंपैक्ट होता है इस पर्टिकुलर इंफेक्शन का। तो क्या आप मुझे बता सकते हो कि ये कौन से इंफेक्शन की वजह से होता है? क्या ये बैक्टीरिया है, वायरस है, फंगस है, प्रोटोजोआ है? इसका जो सही उत्तर है आपको पता ही है, मेरे इंस्टाग्राम पर तो मिलेगा ही। अगर आप वहां पर नहीं हो कोई बात नहीं, टेलीग्राम से भी आप सही आंसर ले सकते हैं। मैं कई सारे एमसीक्यूज यहाँ पर डालता रहता हूँ स्टोरीज के फॉर्म में, आप जाकर प्ले कर सकते हो। अगर आप मुझसे इकोनॉमी पढ़ना चाहते हैं, कोई भी कोर्स परचेज करना चाहते हैं, study I Q app पर जा सकते हैं। आई होप कि वीडियो आपको पसंद आया होगा। मिलता हूं आपसे next time, till then thank you very much, see you soon.